Subscribe कीजिए Scholar Elite चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए लेटेस्ट educational videos सबसे पहले देखने के लिए। हेलो फ्रेंड्स, आज के हम इस लेक्चर में पढ़ेंगे श्वसन तंत्र, जो कि biology का आपका पार्ट 11 होगा। पार्ट 10 में हमने blood के बारे में पढ़ा था और इस 11 पार्ट में हम पढ़ेंगे श्वसन के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। श्वसन तंत्र की बात करते हैं, रेस्पिरेशन सिस्टम की बात करते हैं। तो देखिए इसमें क्या पॉइंट्स हमारे पास कि वायुमंडलीय ऑक्सीजन और कोशिकाओं में उत्पन्न CO2 के आदान प्रदान यानी कि विनिमय की प्रक्रिया को हम श्वसन कहते हैं। यानी कि श्वसन कहते किसको हैं अपन? श्वसन हम उसको कहते हैं कि जो बाहर हमारे वायुमंडल में ऑक्सीजन है यानी कि O2, उसको हमने भीतर लिया और O2 के साथ हमारे साथ बहुत सारी गैसें हमारे शरीर में आ गई, कार्बन डाइऑक्साइड, और फिर हमने कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर रिलीज कर दिया। तो ये जो एक आदान प्रदान की क्रिया हुई, ये वायुमंडल से हमने O2 लिया और वायुमंडल को हमने CO2 दिया, तो ये प्रक्रिया कहलाई हमारी क्या, श्वसन कहलाई, जो कि निरंतर चलती रहती है। मानव श्वसन तंत्र की बात करें तो हमारे एक जोड़ी बाह्य नासा द्वारा होता है, जो कि हमारा नाक होता है, जो होठों के ऊपर बाहर की तरफ खुलते हैं एवं नासा मार्ग द्वारा नासा कक्ष तक पहुंचते हैं। नासा कक्ष ग्रासनी में खुलते हैं। ग्रासनी यानी कि जो अंदर हमारे कंठ के पास, क्योंकि कभी-कभी हम जब खाना खाते हैं तो आप ध्यान देते होंगे पानी हमारे नाक से आ जाता है, पानी पीते समय या चावल खा रहे हैं तो चावल भी नाक से कभी-कभी आ जाता है और ऐसे में हमारे जो है शरीर को नुकसान पहुंचता है, कई लोगों की मृत्यु भी हो जाती है। तो इस तरीके से हम पता लगा सकते हैं कि जो है ग्रसनी जो है ग्रासनी में खुलती है। ग्रासनी आहार और वायु दोनों के लिए उभयनिष्ठ मार्ग है। ग्रासनी कंठ द्वारा श्वास नली में खुलती है और कंठ एक उपास्थिमय पेटिका है जो ध्वनि उत्पादन में सहायता करती है, इसलिए इसे ध्वनि पेटिका या साउंड बॉक्स भी कहते हैं। भोजन निगलते समय घांटी एक पतली लोचदार उपस्थित पल्ले कंठ कक्ष, जिसको हम एपिग्लॉटिस कहते हैं, से ढकी होती है और जिससे आहार ग्रासनी के कंठ में प्रवेश ना कर सके। तो वही है, जब हम खाना खाते हैं तो एपिग्लॉटिस पीछे हो जाता है और उसमें खाना नहीं जा पाता, और वही कभी-कभी जो पीछे नहीं जा पाता है तो खाना जो है हमारे नाक में पहुंच जाता है। तो यही सब चीजें यहाँ पर बताई गई हैं। श्वसन नली की बात करें तो श्वसन नली जो होता है यानी श्वास नली एक सीधी नलिका है जो दाईं और बाईं दो प्राथमिक श्वास नलियों में विभाजित हो जाती है। तो ये आपको यहाँ पर याद रखना है। ये सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट है श्वसन तंत्र से रिलेटेड जिसको जो यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ। ये कुछ इस तरीके का आप देख सकते हैं कि डायग्राम है। यहाँ से देखिए ये एपिग्लॉटिस है जो कि यहाँ पे कंठ के पास रहता है हमारे। उसके बाद ये देखिए पूरा यहाँ से ये हमारे दो फेफड़े हैं एक जोड़ी, ये हमारा दिल है जो अंदर रहता है, और ये डायफ्राम है, डायफ्राम से फेफड़े चिपके रहते हैं। ये सब चीजें जिस, ये देखिए lungs जिसको बोला जा रहा है।
ठीक है, तो इनके बारे में जो है ये रिब्स, रिब्स जो है इनको कवर करके रखती है हमारे फेफड़ों के ऊपर से, ऐसे ऐसे रिब्स होती है, अंदर होता है और उसी के नीचे हमारा दिल भी होता है। तो हम इन सब चीजों के बारे में आगे चर्चा करते हैं। चलिए, प्रत्येक श्वसनी कई बार विभाजित होते हुए द्वितीयक एवं तृतीयक स्तर की श्वसनी, श्वास निका जो होती है और बहुत पतली अंतःस्थ श्वासनिका में समाप्त हो जाती है, बहुत पतले पतले नलिकाओं में विभक्त हो जाती है। प्रत्येक अंत जो अंतस्थ, जो अंतस्थ का मतलब जो अंदर की श्वास नलिका होती है वो बहुत ही पतली होती है, अनियमित भित्ति युक्त वाहिकाएं, थैली जैसी संरचना कुपिकाएं में खुलती हैं, जिसे हम वायु कुपिकाएं कहती हैं। बहुत ही छोटे छोटे उसमें रहती हैं, जिनको हम वायु कुपिकाएं भी कहते हैं। हमारा जो देखिए जो फेफड़ा होता है उसमें कई सारे छिद्र होते हैं जो कि वायु को सोखते हैं, ठीक है, और वो हर चीज वायु में जो भी मिलके आती है उसको सोखते हैं ये, ठीक है। फेफड़ा बहुत सारे करोड़ों अरबों की संख्या में ये यहाँ पर होते हैं। बहुत ही छोटा सा ये चैप्टर है, ज्यादा क्वेश्चन इससे बनते नहीं है। मानव शरीर के दोनों फेफड़े एक द्विस्तरीय फुफ्फुस वार्णी झिल्ली, ठीक है, से ढके रहते हैं, जिनके बीच फुफ्फुस वार्णी द्रव यहाँ पर भरा होता है और यह फेफड़े की सतह पर घर्षण को कम करता है। तो ये यहाँ पर थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है। श्वसन के दो भाग होते हैं, वे चालन भाग होता है और श्वसन भाग होता है, ठीक है, या विनिमय भाग होता है। चालन भाग बाह्य नासारंध्र के अंतःस्थ श्वसन नलिकाओं तक वायु पहुंचाना होता है और श्वसन विनिमय यानी कि दूसरा भाग जो है इसमें क्या है, कूपिकाओं तथा उनकी नलिकाओं एवं रक्त के बीच ऑक्सीजन CO2 का आदान प्रदान किया जाता है। तो ये क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है कि भाई श्वसन जो भाग है, विनिमय भाग है, उसमें क्या होता है। और श्वसन मेनली जो है दो प्रकार के होते हैं, एक अंतः श्वसन होता है और एक यहाँ पर इस टाइप के श्वसन यहाँ पर पाए जाते हैं। तो ये आपको यहाँ पर याद रखना है। तो मेनली श्वसन कितने दो भागों में विभक्त होते हैं। बात करते हैं अगले प्रश्न की, तो मतलब अगला जो हमारे यहाँ पर इस टॉपिक है श्वसन से रिलेटेड निम्नलिखित चरण। तो देखिए क्या क्या होता है। श्वसन फुफ्फुस संवहन, जिससे वायुमंडलीय वायु अंदर खींची जाती है तथा CO2 जो भरपूर कूपिकाएं वायु को बाहर मुक्त किया जाता है। कूपिका झिल्ली के आर पार गैसों O2 और CO2 का विसरण करता है। रुधिर रक्त जो है रक्त द्वारा गैस का परिवहन होता है। रुधिर और ऊतकों के बीच O2 और CO2 का यहाँ पर विसरण होता है और अपचयी क्रियाओं के लिए कोशिकाओं द्वारा ऑक्सीजन का उपयोग और उसके फलस्वरूप CO2 का उत्पन्न होता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चरण हैं जो हमारे श्वसन से रिलेटेड हैं यहाँ पर। तो रक्त में भी देखिए, श्वसन में रक्त का नाम इसलिए आ जाता है क्योंकि श्वसन में हम O2 को लेते हैं और ये रक्त जो है हमारा आरबीसी इसमें से ऑक्सीजन लेता है और हीमोग्लोबिन की उपस्थिति में रेड कलर देता है। तो इसलिए जो है इसका वर्णन कहीं-कहीं रक्त परिवहन में होता है। तो रुधिर जो है रक्त द्वारा गैसों का परिवहन होता है, जो ऑक्सीजन का परिवहन करता है आरबीसीज। ये क्वेश्चन इसीलिए हमारे श्वसन तंत्र में पूछ लिया जाता है कभी-कभी।
अब जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहां से क्वेश्चन बनते हैं, रोग से क्वेश्चन बनते हैं, इसलिए मैंने इसको बहुत ही ज्यादा डिटेल में लिया है। तो देखिए, अस्थमा रोग या दमा रोग जिसको कहते हैं, तो ये क्या होता है, अस्थमा में श्वसन नली जो होती है उसमें शोथ यानी कि जमाव के कारण या थोड़ा सा बैठ जाता है, दब जाता है, उसके कारण सांस लेने में समय में घबराहट होती है, तो, तो सांस लेने में कठिनाई होती है, तो इसको हम बोलते हैं अस्थमा या दमा रोग। इसमें क्या होता है, जो श्वसन नली है वो चोक होने लगती है, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं ना चोक, तो चोक होने लगती है। दूसरा है श्वसनी शोथ। इसमें क्या होता है कि श्वसन नली जो है शोथ में आ, मतलब सूजन आ जाती है, जिससे विशेष लक्षण श्वास नली में सूजन तथा जलन होना, जिससे लगातार खांसी होती है। तो मेनली श्वास नली में खराश पैदा हो जाएगी, खांसी होगी आपको और श्वास नली फूल जाएगी। बात स्फीति की अगर हम बात करें तो यह एक चिरकालिक, ठीक है, रोग है जिसमें कूपित भित्ति या झिल्ली क्षतिग्रस्त हो जाती है, जिससे गैस विनिमय सतह घट जाती है और लगातार धूम्रपान होने से इसका मुख्य कारण है। तो वही जो लोग सिगरेट वगैरह पीते हैं तो यही चीजें होती हैं। जो फेफड़ा होता है हमारा, उसके छिद्र जो है धुएं के कारण भरने लगते हैं और बहुत सारी इससे हमको बीमारियां मिलती हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है, आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि धुएं के ज़्यादा संपर्क में रहने से कौन सी बीमारी होती है, तो ये वाली बीमारी यहाँ पर हो जाती है। तपेदिक क्षय रोग की बात करें, टीबी की बात करें, तो ये एक बैक्टीरिया से उत्पन्न होने वाला रोग है। इसमें क्या होता है कि जो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस, जो आपका इसी के नाम पर ट्यूबरक्लोसिस पड़ा हुआ है, बैक्टीरिया है यानी जीवाणु से होने वाला रोग है और इस बीमारी में लंबे समय तक दो हफ्ते से ज्यादा खांसी बनी रहती है, महीनों खांसी बनी रहती है, खून आता है हमारे खांसी में, ये सब चीजें यहाँ पर होती हैं। तो ये भी जो है एक तरीके का श्वास रोग भी इसको बोला जाता है। अब व्यावसायिक रोग होता है, एक व्यावसायिक श्वसन रोग जो होते हैं, जो कि आप कहीं काम करते हो, वहां पर काम करने पर ऐसी गैस के बीच में आप काम करते हो, कोयला खदान में, पत्थर खदान में, तो उससे बीमारी होती है। तो देखते हैं कौन कौन से। तो ये देखिए, पहला ही रोग है आपका आ, सिलिकोसिस। तो सिलिकोसिस क्या होता है कि पत्थर की खदानों में कार्य करने वाले लोगों को यह बीमारी होती है, जो कि सिलिका डस्ट के कारण होती है, सिलिकॉन डाइऑक्साइड SiO2। तो जो पत्थर की खदान में काम करते हैं, चट्टानों की खदान में काम करते हैं, तो वहां पर काम करने वाले लोगों को क्या होता है कि हमेशा सिलिका डस्ट के आसपास रहना पड़ता है। कितना भी वो मुंह को बांध लेते हैं, लेकिन इंडिया में प्रॉपर उनको मास्क प्रोवाइड नहीं कराए जाते, जिस कारण से इस बीमारी से लोग ग्रसित हो जाते हैं। तो सिलिकोसिस नाम में ही सिलिका आ रहा है, सिलिकोसिस पत्थर की खदान में काम करने वाले लोगों को होती है। अगला है हमारा बी नंबर, जो सेकंड नंबर है, काला फुफ्फुस रोग, ठीक है, ब्लैंक लंग डिसीज। जो ब्लैक लंग डिसीज है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए क्यों, यह बीमारी कोयले की खदानों में काम करने वाले लोगों को होता है और इस बीमारी में श्वास लेने में अत्यधिक परेशानी यहाँ पर होती है, परेशानी का सामना करना पड़ता है। तो ये याद रखिएगा, काला फुफ्फुस रोग कोयला खदान में काम करने वाले लोगों को होता है। तो का से काला और का से कोयला, इस तरीके से आप रिलेट कर सकते हो। सिलिकोसिस, सिलिका तो पत्थर की खदानों में काम करने वाले लोगों को होगा। अब अगला है हमारा सी नंबर का जो है फुफ्फुस शोथ, ठीक है, या फिर प्रदाह जिसको बोलते हैं। तो यह रोग अधिकतर दो साल से कम उम्र के बच्चों में होता है और यह रोग जो इस नामक जो ये बैक्टीरिया का एक नाम दिया गया है, इस नामक बैक्टीरिया से होता है। तो ये भी एक श्वास की बीमारी है जो बस आपको ये याद रखना है, दो साल से कम उम्र के। क्वेश्चन सीधे सीधे आता है कि फुफ्फुस शोथ रोग कितने साल के बच्चों को होता है, तो दो साल के, दो साल से कम उम्र के बच्चों को होता है। तो इसमें से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है ए और बी, वेरी आईएमपी, जो एग्जाम में कई बार रिपीट होते हैं, और बाकी जो पीछे मैंने एक दो बताए जैसे कि ट्यूबरक्लोसिस, अस्थमा, ये क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं एग्जाम में। अब यहाँ पर कुछ हम क्वेश्चन ले लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्या है हमारे पास, श्वसन कितने प्रकार के होते हैं, तो श्वसन जो होते हैं आपको याद रखना है दो प्रकार के होते हैं। सांस की बीमारी किसे कहते हैं, यानी कि सांस की बीमारी हो जाती है तो सांस की बीमारी जो है दमा को भी कहते हैं या अस्थमा को भी कहते हैं सांस की बीमारी। मानव शरीर में कितने फेफड़े होते हैं, तो मानव शरीर में दो फेफड़े होते हैं या फिर एक जोड़ी फेफड़े होते हैं, और उसमें कई जो है भाग में मतलब कई सारे उसमें रंध्र पाए जाते हैं, सूक्ष्म रंध्र, ठीक है। काला फुफ्फुस रोग किससे होता है, तो काला फुफ्फुस रोग जो होता है कोयला खदानों में, कोयला खदानों में जो कार्य करते हैं उनको होता है काला फुफ्फुस रोग। का से काला और का से कोयला, ऐसे याद रखना है। सिलिकोसिस रोग कैसा होता है, जो पत्थर, ठीक है, पत्थर खदानों में काम करते हैं, पत्थर खदानों में काम करते हैं उनको यहाँ पर जो है सिलिकोसिस रोग होता है, और ये होता है सिलिका से, ठीक है, सिलिका डाइऑक्साइड, ठीक है, एस आई ओ टू से होता है। तो ये जो है मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है ये दोनों। और फिर इसके बाद सांस की बीमारी भी पूछ लिया जाता है, श्वसन कितने प्रकार के हैं ये भी यहाँ पर पूछ लिया जाता है। तो ये पांच क्वेश्चन मैंने लिए हैं, इस पे ज्यादा क्वेश्चन नहीं मिले हैं मुझे, दो तीन क्वेश्चन ही पूछे गए हैं अभी तक के एग्जामों में। मेनली पूछा गया श्वसन कितने प्रकार के होते हैं, तो दो, तो ये सब क्वेश्चन यहाँ पर पूछे गए हैं। तो चलिए मिलेंगे हम अगले वीडियो में, अगला लेसन जो भी होगा इसका biology का पार्ट ट्वेल्व जल्दी आप लोगों के सामने आएगा। और biology के मैंने हंड्रेड क्वेश्चंस भी यहाँ पर अपलोड कर दिए हैं, तो आप हंड्रेड क्वेश्चन की सीरीज को भी देख सकते हो, तो उसमें जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कवर हो जाएंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।